प्राणियों का वर्गी करण अब तक प्राणियों के वर्गी करण की यही अर्था पारंपारिक पद्धती प्रचलित थी पर रॉबर्ट विटाकर की पंच जगत पद्धती के अनुसार वर्गी करण करने पर सारे भ़ु कोशिकीय प्राणियों को एक ही जगत में समाविष्टक किया गया, प्राणी जगत में एक जगत में वर्गी कुरुत किया गया, जिसे प्रोटिस्टा कहा गया इससे पहले वाले वर्गीकरण में इन प्राणियों को अलग उपसंग में रखा गया था जिसे यूरो कॉर्डटा कहा गया ये वर्गीकरण करते समय जिन मुद्धों को आधार बनाया गया था वे मुद्दे है रचनात्मक संगठन, शरीर की सममिती, देह गुहा, जननस्तर, खंडी भवन, इत्यादी वर्गी करण के इन मानदंडों को समझने से पहले, इनसे समंधित शब्दावली को समझना अवश्यक है ये वर्गी करण की पहली सीड़ी होती है, इसे रचनात्मक संगठन कहा जाता है एक कोशिक ये प्राणियों के शरीर का संगठन, जीवद्रव्यस्तर इस प्रकार का होता है वहीं दूसरी और बहु कोशिक ये प्राणियों में कोशिका स्थर या कोशिका उतक स्थर होता है या फिर उतक अवयो स्थर होता है उतक अवयो स्थर में कुछ उतक एकतरित आकार अवयो तयार करते हैं परंतु वे पूरी अवयो संस्था का विकास नहीं करते हैं जैसे चप्टे कुरुमी, कोशिका उतक स्तर पर कोशिकाएं साथ आकर उतकों का निर्माण करती है और उन उतकों के सहायता से शारिरिक क्रियाएं संपन करती हैं, जैसे अंतर गुहिन संग के प्राणी, अवयव संस्थान, स्तर, संगटन, इन प्राणियों में अलग-अलग के अवयव एक साथ आकर कुछ विशिष्ट कारियों के लिए अवयव या अंग संस्था का निर्माण करते हैं, जैसे मानवी अवयव संस्था, श्वसन संस्था, पचन संस्था, दूसरी सीड़ी है शारिरिक सममीति के अनुसार वर्गी करण, शारिरिक सममीति का अर्थ सम प्राणियों के शरीर से एक विशिष्ट अक्ष लेकर कालपनिक रिखा खीचने पर उस शरीर के समान दो भाग होते हैं या नहीं। इस प्रकार के शरीर के बीचों बीच मद्य अक्ष में से जाने वाले किसी भी प्रतल में से कालपनिक रिखा खीचने पर दो समान भाग होते हैं। जैसे हमारा शरीर, हमारा शरीर द्वी पाश्व सममित है। वर्गे करंड की तीसरी सीड़ी है देह गुआ के बारे में सोचा जाता है। शरीर और अवयों के बीच में पाए जाने वाली रिक्त जगह को देहगुआ कहते हैं। हमारी शरीर में देहगुआ में अंतरिक अवयों का समाविश होता है जैसे फेफडे, रुधे, ग्रास नलिका, छोटी आंतनी, बड़ी आंतनी, पेट, गर्भाशे, इत्यादी। इस प्रकार के प्राणियों को सत्य देहगुआ वाले प्राणी कहते हैं। और नकली देहगुआ वाले प्राणियों की गिंती इस वर्गे करण में नहीं करते। बचे हुए देहगुआ वाले प्राणियों का वर्गे करण उनके विशिष्ट शारिरिक रचना के आधार पर किया जाता है। जैसे सकंड कुरुमी, संधीपाद, मृदुकाय कवचधारी, कांटे दार्तव चावाले, अर्धमेरुदंडिय और समप्रुष्ठ रज्जु प्राणी इत्यादी। इसके बात की सीड़ी है आध्यस्तर या जन्नस्तर। बहु कोशक ये प्राणियों में भुरुना वस्था के आरंभ में ही कोशिकाओं के आध्यस्तर का निर्मान शुरू हो जाता है। और इसी आध्यस्तरों से ही प्राणियों के शरीर में विविद उतकों का निर्मान होत प्राणी कोश्प्राणियों में केवल दो अध्यस्तर जननस्तर होते हैं, भाघिर्जणनस्तर और अंत्र जननस्तर होते हैं. रंद्रिय प्राणी संग, ये सबसे सरल रचना वाले प्राणी होते हैं, उन्हें स्पॉंज कहते हैं, इनके शरीर पर आसंख्य सूक्ष्म छीद्र होते हैं, इन छीद्रों को अस्टिया और अस्कियोला कहते हैं, ये प्राणी जलचर प्राणी होते हैं, और अधितर प्राण समुद्र में और कुछ मीठे पानी में पाये जाते हैं मुख्यता इन प्राणियों के शरीर असमतली वाले होते हैं इन प्राणियों के शरीर में एक विशिष्ठ प्रकार के कॉलर कोशिका होती है यह प्राणी हमेशा किसे आधार से सल्लगर रहते हैं इस कारण उनमें कोई ग या निकाला जाता है इन प्रानियों में प्रजनन के क्रिया मु कुलन इस अलेंगेक पध्धती शेय कोच्प पहती है उदारंड साइकॉन, यूस्पोजिया, हाईलोमनिया, यूपलेक्टेला, आदि, सिलेंट राटा, निडारिया, प्राणी संग इन प्राणियों के शरीर का आकार दंडाकृती अत्वा छत्री के आकार जैसे होता है दंडाकृती शरीर होने पर उसे बहु शुन्डक कहते हैं और छत्री जैसा शरीर होने पर छत्रिका कहते हैं प्राया या प्राणी समुद्रवासी होते हैं, थोड़े बहुत प्राणी मीठे पानी में पाये जाते हैं इन प्राणियों के शरीर अरिय सममिती और द्वी सरिय कोशिका वाले होते हैं इनके मुख के आसपास दन्ष पेशिया होती है जिनमें स्परशिकाएं होती है स्पर्शिकाओं का उपयोग भक्ष पकड़ने के लिए होता है और दन्षपेशिया भक्षों के शरीर में वीश का अंतक्षेपन करती है इनका उपयोग स्वयम रक्षन के लिए भी होता है उधाहरं जल्वयाल, कोरलस, सी अनिमबन, फाइसेलिया, अरेलिया, प्रवाल, पित्यदी चप्टे कुरुमी प्राणियों का संघ इनका शरीर दुबला, पत्ला और पत्ती ओ या पत्ती की तरह चप्टा होता है इसी कारण उन्हें चप्टे क्रुमी प्राणी कहा जाता है। ये प्राणी अधेकतर अतह पर पोशी या अतह पर जीवी होते हैं, पर कुछ स्वतंतर जीवन्यापन करते हैं और पानी में पाये जाते हैं। इनके शरीर देहगुहाहिन होते हैं और उनमें द्वीपार्श्व सममीती पाये जाती हैं। ये प्राणी त्री जनन स्तर ये वाले होते हैं, अर्था इनका शरीर बहिर जनन, मद्ध जनन और अंतर जनन स्तर ऐसे तीन जनन स्तरों से बना होता है। ये प्राणी उभयलिंगे होते हैं अर्थात नर मादा प्रजनन संस्थान एक ही प्राणी एक शरीर में पाए जाते हैं उदारन प्लेनेरिया लिवर फ्लूग फिता क्रुमी चुनोतीस विकारे मानव में टेप वोम का संसर्ग और भीड बकरी इत्याधि घास खाने वाले जानवरों में लिवर फ्लूग का संसर्ग किस प्रकार होता है? यह संसर्ग ना होने के लिए हमें किस प्रकार की सावधानी बरतनी चाहिए? गोल कुरुमी पराणी संग इन पराणियों के शरीर का आकार बारीद धागे जैसा या फिर बेलंग के जैसा होता है इसलिए इन्हें गोल कुरुमी कहा जाता है ये पराणी या तो स्वतंतर जीवन यापन करते हैं या फिर अतह पर पोश्य होते हैं स्वतंत्र जीवन्यापन करने वाले प्राणी जलचर या फिर भूचर हो सकते हैं इन प्राणियों के शरीर त्री जनन सर्य होते हैं और इनके शरीर में नकली देहगुहा होती है ये प्राणी एकलिंगे होते हैं उधारण, एसकोरिस, पेट के परजीवी, फाइलेरिस, हाती पाउ का परजीवी, लोआ-लोआ, आग का परजीवी चुनोती स्विकारे पेट की कुरूमी, हाथी पाव रोग की कुरूमी, वनस्पतियों में संसर्ग उत्पन करने वाले कुरूमी का संसर्ग किस प्रकार होता है? ये संसर्ग ना हो, इसलिए हमें क्या सावधानी बरतनी होगी? यदि संसर्ग हुआ, तो हमें कौन से उपाय करने चाहिए? झाल झाल